बेसिकली समोसा कचौड़ी खाना तो सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। अगर आप समोसा कचौड़ी खाने के शौकीन हैं तो आपको ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। इस नाश्ते के आगे आपके समोसा कचौड़ी भी फेल हो जाएंगे, इतना ज़्यादा टेस्टी नाश्ता है, साथ ही इतना ज़्यादा क्रंची बना है। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, अंदर का आप बेस देख ही पा रहे होंगे कि इसका मसाला भी कितना ज़्यादा अच्छा बन के तैयार हुआ है। तो फिर चलिए हम इस टेस्टी नाश्ते को बनाकर तैयार करते हैं। इस टेस्टी नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पे हमने लिया एक कप गेहूं का आटा। इसको हमने छान कर ले लिया। आप चाहें तो गेहूं के आटे की जगह मैदे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। आटे को हम इस तरह से एक निकाल लेंगे मिक्सिंग बॉल में। यहाँ पे हमने आटे को इस तरह से निकाल लिया है। इस नाश्ते का टेस्ट बढ़ाने के लिए अब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हम इस तरह से क्रश करके डालेंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो यहाँ पे हमने अजवाइन इसमें डाल दिए। साथ ही हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच रिफाइंड ऑयल। इसमें मोइन देने के लिए हम इसमें ऑयल डालेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब हम सभी चीज़ को इसमें मिला लेंगे। तो यहाँ पे हमने सभी चीज़ को मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएंगे और सॉफ्ट डो बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हमने नाश्ते के लिए सॉफ्ट डो लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तब तक हम इसके लिए स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेंगे। स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ पे हमने लिया एक मिक्सिंग बॉल। अब हम इसमें डालेंगे दो इस तरह से उबले हुए आलू। इसको हमने पहले ही उबाल के रख लिया था। आप जब भी इस टेस्टी नाश्ते को बनाएं, आलू आप हमेशा पहले ही उबाल के रखिएगा, तुरंत मत उबालिएगा क्योंकि उसमें बहुत ही ज़्यादा पानी होता है। अगर हम पहले से आलू उबाल के रखेंगे तो उसका जो मॉइस्चराइजर होता है वो सूख जाता है। अब हम आलू और मटर को इस तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे हमने मटर को उबाल के ले लिया है। अगर आपके पास मटर नहीं है तो आप मटर के बगैर भी इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर लेंगे। अब दोनों चीज़ को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो मिक्सर से भी इसे मिक्स कर सकते हैं। अगर हम इसको हथेली से करेंगे तो इसमें बिल्कुल भी कहीं भी गुठली नहीं रहेंगी, इसलिए हम इसको हाथ से ही मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे हमने आलू और मटर को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, साथ ही में डालेंगे दो पिंच हींग। हींग डालने से इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब हम इसमें एक चम्मच जीरा, एक चम्मच डालेंगे सौंफ, साथ ही में डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, साथ ही में डालें एक बड़ा साइज का बारीक कटा हुआ इस तरह से चॉप कर लिया था हमने प्याज को। अब इस टेस्टी नाश्ते का और भी ज़्यादा टेस्ट बढ़ाने के लिए अब हम इसमें डालेंगे चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप इसकी जगह आधी चम्मच आमचूर पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने एक चम्मच इसमें चाट मसाला डाल दिया है। साथ ही में डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, एक चम्मच इसमें हम डालेंगे धनिया पाउडर। अगर आपके पास हरा धनिया है तो आप इसकी जगह हरा धनिया का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने धनिया पाउडर इसमें डाल दिया है। अब हम सभी चीज़ को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पे हमने सभी चीज़ को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। यहाँ पे हमारी स्टफिंग जो है बनकर तैयार हो गई है। अब यहाँ पे जो हमने आटा फूलने के लिए रखा था वो भी हमारा अच्छी तरह से फूल कर तैयार हो गया है। अब हम इसके इस तरह से दो लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने इस तरह से इसकी दो लोइयाँ बना ली हैं। अब हम इसकी एक रोटी को बेल लेंगे और दूसरी रोटी को हम बाद में बेलेंगे। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा इस तरह से सूखा आटा लगाएंगे और रोटी को बेल कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने रोटी को बेलकर तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे जो हमने स्टफिंग बनाई थी, आधी स्टफिंग हम इसके अंदर लगा देंगे और आधी स्टफिंग को हम बचा लेंगे। दूसरी वाली हम रोटी बेलेंगे, उसमें हम इसको लगाएंगे। तो यहाँ पे हमने आधी स्टफिंग इसमें डाल दी है। अब हम इसको इस तरह से पतला पतला फैला लेंगे। तो यहाँ पे हमने स्टफिंग को अच्छी तरह से फैलाकर तैयार कर लिया है। अब हम रोटी के किनार को इस तरह से उठाते हुए इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे। इसको हमको बहुत ही ज़्यादा टाइट फोल्ड करना है, ढीला नहीं करना है। अब हम इस तरह से रोल करते जाएंगे और इसको फोल्ड करते जाएंगे। इसी प्रोसेस से आपको भी फोल्ड करना है, आपको ढीला नहीं करना है, टाइट ही करना है। तो यहाँ पे हमने रोटी को इस तरह से फोल्ड कर लिया है। अब हम फोल्ड करने के बाद इसको इस तरह से दबा देंगे ताकि इसके किनारे बिल्कुल भी ना निकले। तो यहाँ पे हमने इसको अच्छी तरह से इस तरह से दबा दिया है। यहाँ पे हमारा रोटी का रोल जो है बनकर तैयार हो गया है। अब यहाँ पे हमने ले ली है नाइफ। नाइफ की मदद से हम इसमें इस तरह से कट लगा लेंगे। आपको जितने भी बड़े साइज़ का नाश्ता बनाना है आप उस हिसाब से इसमें कट लगा सकते हैं, लेकिन हम इसको मीडियम ही लगाएंगे। तो यहाँ पे हम इसी तरह से सारे कट को लगाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सभी कट लगा लिए हैं। अब हम एक को उठाएंगे और इस तरह से स्टफिंग को अंदर करते जाएंगे और इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। इसको ज़्यादा हम प्रेशर नहीं देंगे। अगर हम इसको ज़्यादा प्रेशर देंगे तो हमारी स्टफिंग निकलने लगेगी। बस हल्के हाथ से इस तरह से प्रेस करते जाएंगे और इसी तरह से हम पेड़े जैसे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सारे नाश्ते को इस तरह से पेड़ा जैसे बनाकर तैयार कर लिया है और सेम प्रोसेस से हमने दोबारा से रोटी बेल ली थी और जो हमारी स्टफिंग बची थी उसको भी हम इस तरह से लगा लेंगे और सेम प्रोसेस से जैसा हमने पहले किया था उसी तरह से हम इसको भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सारे नाश्ते को बनाकर तैयार कर लिया है, लेकिन हमको एक और तैयारी करनी होगी। तो यहाँ पे हमने ले ली एक कटोरी। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन चम्मच गेहूं का आटा, साथ ही में इसमें डालेंगे आधी चम्मच लाल कुटी हुई मिर्च, साथ ही में डालेंगे एक चम्मच सफ़ेद तिल और थोड़ा सा डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और बैटर को बनाकर तैयार कर लेंगे। बैटर को हमको पतला नहीं करना है, थोड़ा गाढ़ा ही रखना है। तो यहाँ पे हमने बैटर को बनाकर तैयार कर लिया। ठीक इसी तरह से आपको भी गाढ़ा बनाना है, आपको पतला नहीं बनाना है। तो चलिए अब हम चलते हैं नाश्ते को फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पे हमने फ्राई करने के लिए तेल पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। अब हम एक नाश्ते को इस तरह से उठाएंगे और इस तरह से डिप करेंगे। अब डिप करने के बाद हम इसको सीधा डाल देंगे तेल में। तेल आपका ज़्यादा हाई गर्म नहीं होना चाहिए, थोड़ा मीडियम ही रहना चाहिए। अब हम एक एक करके इस तरह से डाल देंगे। ठीक इसी तरह से हम एक एक उठाएंगे इस तरह से और इस तरह से डिप करते जाएंगे और एक बार में हमारा जितना कढ़ाई में नाश्ता आ जाएगा उस हिसाब से हम इसमें फ्राई कर लेंगे। एक बार में हमको ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा ही डालेंगे। दो से तीन बार में हमारा जो नाश्ता है फ्राई होकर तैयार हो जाएगा।
एक और बात का आपको खास ध्यान देना होगा, आपको गैस का फ्लेम हाई या फिर बिल्कुल लो नहीं रखना है, मीडियम ही रखना है। अगर आप हाई कर देंगे तो आपका नाश्ता बहुत ही जल्दी जल जाएगा और मीडियम कर देंगे तो नाश्ता आपका बहुत ही ज़्यादा ऑयली हो जाएगा, इसलिए आप इसको गैस का फ्लेम मीडियम ही रखिएगा। तो यहाँ पे हमने नाश्ते को इसमें सेकने के लिए डाल दिया है। अब हम इसको दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से सेकने देंगे। तो यहाँ पे हमारे दो से तीन मिनट हो चुके हैं। यहाँ पे हमारा नाश्ता हल्का सा नीचे से सेक चुका है। अब हम इसको इस तरह से पलट देंगे और दोनों साइड से अच्छा गोल्डन प्यारा सा कलर आने तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा नाश्ता जो अच्छी तरह से सेक कर तैयार हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने नाश्ते को इस तरह से प्लेट में निकाल लिया है और सेम प्रोसेस से बाकी के बचे नाश्ते को भी हम इस तरह से डिप करते जाएंगे और बाकी की प्रोसेस जैसे हमने आगे किया था सेम प्रोसेस से हम इसको भी सेक कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने दोबारा से जो नाश्ता सेकने के लिए डाला था वो भी अच्छी तरह से सेक कर तैयार हो चुका है। अब हम इसको भी निकाल लेंगे। तो यहाँ पे हमारा सभी नाश्ता जो है बनकर तैयार हो गया है। यहाँ पे हमारा नाश्ता दिखने में कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है, इससे ज़्यादा खाने में भी टेस्टी लगेगा। आप एक बार इस तरीके से एक कप गेहूं के आटे से इस टेस्टी नाश्ते को ज़रूर बनाकर देखिएगा, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको इस टेस्टी नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी और अगली रेसिपी आप किस चीज़ की देखना पसंद करेंगे। अब आप इस नाश्ते को गर्मा गर्म टमाटर केचप और हरी चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो फिर चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई रेसिपी के साथ।